हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? स्वागत करते हैं मेरा यूट्यूब चैनल पे। गाइस आज बात करेंगे airtel payment bank तरफ से नया अपडेट लेके। अगर आप लोगों को पास airtel payment bank का रिटेलर आईडी है, आप लोगों को airtel payment bank का आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम में नया अपडेट देखने को मिलेगा। अगर आप लोग airtel payment bank का माइक्रो एटीएम यूज करते हैं, उसमें भी आप लोगों को एक अपडेट देखने को मिलेगा। चलिए जान लेते हैं airtel payment bank तरफ से क्या अपडेट निकल के आया है। पहले हम लोग Airtel payment bank retailer ID open कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम में जाएगा। आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम में जाने के बाद आप लोगों को सेंड टू बैंक में क्लिक करना होगा। सेंड टू बैंक में क्लिक करते ही आप लोगों को सामने ऐसी पेज ओपन होके आएगा। उस पेज में आप लोगों को बोला जा रहा है बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर ऐड करने के लिए। जैसे हम लोग पहले जानते थे airtel payment bank में 3 गो बैंक अकाउंट ऐड होता था, वो भी रिटेलर आईडी जिसका नाम पे है उसका 3 गो अकाउंट ऐड होता था। अभी उसमें और 3 गो बैंक अकाउंट ऐड कर पाएगा कोई भी दूसरा आदमी का अकाउंट नंबर देके। टोटल मिला के इसमें आप 6 गो अकाउंट ऐड कर पाएगा। माइक्रो एटीएम नचेत आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम में इतना सारा ट्रांजैक्शन करेगा, 6 गो अकाउंट में आप सेंड टू बैंक कर पाएगा। ये था airtel payment bank तरफ से नया अपडेट। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताओ आज के ये पूरा का पूरा वीडियो आप लोगों को कैसे लगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके रखिए ताकि ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन वीडियो सबसे पहले मिलने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट का साथ। जय हिंद, जय भारत।